Hello दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल TAIYARI JEET में। आज हम देखने वाले हैं कक्षा सातवीं के विषय अंग्रेजी की जो आपको यहाँ पर पुस्तक मिली हुई है एटग्रेड अभ्यास पुस्तिका हिंदी अंग्रेजी एवं संस्कृत कक्षा सातवीं के विषय इंग्लिश का हम यहाँ पर हल देखने वाले हैं। लेसन पहला है आपका यहाँ पर रेनबो। तो पेज नंबर ये आपको मिलेगा यहाँ पर, पेज नंबर यहाँ से मिलेगा पचपन से लेकर अट्ठावन तक के जितने भी आपको यहाँ पर क्वेश्चन मिलने वाले हैं सभी का हम हल देखने वाले हैं। तो वीडियो के एंड तक बने रहिएगा। तो आइए वीडियो को शुरू करते हैं। तो यहाँ पर देख लीजिए इस प्रकार से आपको यहाँ पर पेज मिलने वाला है और यहाँ पर ये 2022 से 23 आपको लिखा हुआ मिलने वाला है। तो यहाँ पर देख लीजिए इस प्रकार से ये पार्ट दिए गए हैं, इन सभी पार्टों का हम यहाँ पर हल देखने वाले हैं। तो पहला हमारा जो पार्ट खत्म होगा वो अट्ठावन पेज नंबर तक होगा, तो हम यहीं तक पूरा देखेंगे इसका हल। तो आइए वीडियो को शुरू करते हैं। तो यहाँ पर पहले पार्ट को देख लेते हैं। यहाँ पर पहले पार्ट का हमारा यहाँ पर नाम दिया गया है, इसको अच्छे से देख लीजिएगा, the rainbow. ठीक है, यहाँ पर इंद्रधनुष का हिंदी अर्थ होता है। तो यहाँ पर इसके क्वेश्चन दिए गए हैं, इनको हल कर लेते हैं। तो पहला प्रश्न हमारा क्या दिया गया है, देखिए यहाँ पर लिखा है very short answer type questions, यानी अति लघुत्तरीय प्रश्नों के यहाँ पर उत्तर लिखना है। तो पहला क्वेश्चन हमारा क्या दिया गया है, इसको देख लीजिए यहाँ पर। तो यहाँ पर लिखा हुआ पढ़ लेते हैं, where do the boats sail, यानी नाव कहाँ पर तैरती है। तो इसका आंसर लिखेंगे यहाँ पर। तो वेयर की जगह पे स्थान लिखना है केवल। तो यहाँ पर देखिए पहले का आंसर लिखेंगे हम यहाँ पर, अच्छे से देख लीजिए। तो यहाँ पे स्टार्ट करेंगे यहाँ से लिखना, यानी the boat sales, यहाँ से करेंगे स्टार्ट। तो यहाँ से लिखेंगे the boat, boat की स्पेलिंग आपकी यहाँ पर ले लिखी हुई है, अच्छे से लिखेंगे B O A T S, boats sail, तो S A I L sail, sail ये स्पेलिंग लिखी हुई है यहाँ पर। सेल के बाद लिखेंगे आप in the river, R I V E R. तो ये आपका यहाँ पर पूरा क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा यहाँ पर। तो यही आपका आंसर इसका होने वाला है। तो the boat, boats sail, sail की आई लग जाएगी यहाँ पर, सेल इन द रिवर. तो ये हमारा पहले क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा। अच्छे से लिख लीजिएगा, यहाँ पर नहीं आपको यहाँ पर नोट डाउन कर सकते, देख लीजिए अच्छे से आपको यहाँ पर आंसर अब इसका दिख रहा होगा, तो अच्छे से नोट डाउन कर लीजिएगा। इसके बाद अगला क्वेश्चन देखते हैं। आशा है कि आपने पहले का आंसर नोट डाउन कर लिया होगा। आप सेकंड का देखते हैं, where do the cloud sail, यानी बादल कहाँ तैरते हैं। तो इसका आंसर लिखेंगे, यहाँ पर लिखेंगे, इसका भी करेंगे यहीं से आंसर। तो इसका लिखेंगे द, यहाँ से ये लिखेंगे, यहाँ पर ये इतनी लाइन लिखनी है, the cloud, C L O U D S, clouds sail, S A I L S, sail, यहाँ पर सेल हो जाएगा, एस नहीं लगाना है। सेल कहाँ पर तैरते हैं, इन द, यहाँ पर लिख लेते हैं ऊपर, in the sky, S K Y. तो यहाँ पर ये आंसर हो जाएगा। क्या लिखेंगे, the clouds, सी है ये, यहाँ पर ध्यान रखेंगे, ये सी बना हुआ ना, ई बना लें, clouds sail in I N in the sky. ये हमारा दूसरे क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा।
इसके बाद यहाँ पर देख लीजिए अच्छे से इसके आंसर दिख रहे होंगे आपको। तो यहाँ पर देख लीजिए इन सभी के आंसर आपको यहाँ पर देखेंगे। यहाँ पर ये हमारा पहले क्वेश्चन का आंसर होगा, ये दूसरे क्वेश्चन का यहाँ पर, और यहाँ पर ये तीसरे क्वेश्चन का आपको आंसर यहाँ पर दिख रहा होगा। तो यहाँ पर तीसरे क्वेश्चन में आपसे क्या पूछा है देख लीजिए। यहाँ पर पूछा है आपसे नेम ऑफ पोएट, यहाँ पर name the poet of the poem, यहाँ पर रेनबो। तो रेनबो जो आपकी कहानी है इसके लेखक का नाम पूछा है आपको। तो यहाँ पर इसके तीनों के आंसर आपको यहाँ पर स्क्रीन पर दिख रहे होंगे। तो अच्छे से नोट डाउन कर लीजिए इनको। इसके बाद अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा क्या दिया गया है, आशा है कि आपने नोट डाउन कर लिए होंगे। अगला क्वेश्चन हमारे यहाँ पर दिया गया, इसको देख लेते हैं। यहाँ पर लिखा है शॉर्ट, देख लीजिए यहाँ पर क्वेश्चन दिया है शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन, यानी लघुत्तरीय प्रश्न। तो इनका आंसर देना है। देखिए यहाँ पर, तो अच्छे से पढ़ लेते हैं क्या लिखा है। यहाँ पर लिखा है एक या दो वाक्यों में उत्तर देना है। तो यहाँ पर लिखा what is the prettier than boats and ships, यानी बोट्स और शिप्स से अच्छा सुंदर कौन है। तो इसका आंसर लिखेंगे हम यहाँ पर। देखिए तो यहाँ पर केवल व्हाट की जगह पे एक शब्द जोड़ना है आपको, और यहाँ पर ये पूरी लाइन जहीं कितना लिखनी है आपको, केवल वो लास्ट का ये क्वेश्चन मार्क काट दीजिएगा। यहाँ पर आप ये फुल स्टॉप की बिंदी रख दीजिएगा। तो इसमें लिखेंगे रेनबो, तो यहाँ पर लिख लीजिएगा R A I N B O W, rainbow यहाँ पर हो जाएगा रेनबो। फिर इसके बाद ये पूरी लाइन लिखनी है, is prettier, P R E, यहाँ से लिखेंगे प्रिटियर की spelling, double T I E R, prettier than T H A N than boats B O A T S, boats and ships, ये शिप लिखा हुआ इसमें, तो शिप्स लिख लेंगे। आपको इन्हीं लाइनों में लिखना है, यहाँ पर बन नहीं रहे तो इसलिए मैंने यहाँ पर ये इस प्रकार से लिख दिया है शिप्स। आपको लाइन टू लाइन ही लिखना है, यहाँ पर ध्यान रखेंगे। तो कुछ नहीं करना है इसमें, केवल आपको यहाँ पर वाट की जगह पर आपको रेनबो यहाँ पर याद रखना है कि यहाँ पर रेनबो आता है, ध्यान रखेंगे। ये वाली इतनी लाइन आपको याद रखनी है, ये वाली कि यहाँ पर क्या रखना है आपको, यहाँ भाट के स्थान पर आपको रेनबो लिखना है और पूरी ज्यों की त्यों आपको यहाँ पर लाइन इतनी सी यहाँ पर ये जोड़कर रख लेनी है। तो याद करने के लिए केवल एक ही वर्ड है यहाँ पर रेनबो। आशा है कि आपने अच्छे से इसको याद कर लिया होगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, अगला क्वेश्चन क्या दिया हमारा, तो यहाँ पर देख लीजिए इनके आंसर आपको सभी के एक साथ में मिल जाएंगे यहाँ पर। तो पहले देख लेते हैं पाँचवें का, rearrange the words in a line rainbow. तो यहाँ पर आपको एक लाइन में जमाना है ना। देखिए तो पहले सबसे पहले आता है आपका सब्जेक्ट, तो इसके आंसर हो जाएंगे। देखिए यहाँ पर इसका आंसर दोनों का सभी यहाँ पर अच्छे से दिख रहे होंगे, तो यहाँ पर अच्छे से नोट डाउन कर लीजिएगा, अच्छे से आंसर आपको यहाँ पर दिख रहे होंगे सबके। इसके बाद अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा क्या है यहाँ पर, तो क्वेश्चन नंबर दिया है सिक्स। तो सिक्स में क्या दिया अच्छे से पढ़ लेते हैं इसको। इसमें लिखा है देखिए राइट राइमिंग वर्ड्स ऑफ, यानी यहाँ पर जो शब्द दिए गए हैं जैसे कि बेक, king, sat, hen. तो यानी कि हमें समान ध्वनि वाले शब्द यहाँ पर लिखना है। तो देखिए यहाँ पर लिखते हैं, पहले बैक का लिखते हैं यहाँ पर। तो बेक यानी होता है सेकना, मतलब से कोई मतलब नहीं है यहाँ पर, यहाँ पर केवल इसका इसी से मिलता जुलता शब्द लिखना है। जैसे बैक का क्या होता है आपका, बेक से मिलता जुलता होता है आपका सी ए के ई, केक। इसके बाद किंग से मिलता हुआ शब्द लिखना है, तो किंग का हो जाएगा आपका मिलता जुलता शब्द सिंग। क्या हो जाएगा, सिंक, सिंग। जी है लास्ट में, तो आपको भी यहाँ पर जी ही लगानी होगी, तो ये हो जाएगा सिंग। सिंग के अलावा आप बिंग भी लिख सकते हैं। तो जितने भी शब्द हैं इसी प्रकार के वो आप लिख सकते हैं। सेट का क्या होता है आपका, तो सेट का आप लिख सकते हैं। देखिए यहाँ पर सेट का भी आपका आपको याद होगा, तो यहाँ पर बैट होता है, सेट का आप मिलता जुलता शब्द लिख सकते हैं बी ए टी, तो बैट हो जाएगा। हैन का मिलता जुलता शब्द आपको लिखना है, तो हैन से मिलता जुलता शब्द आपका है यहाँ पर मेन, ठीक है। तो यहाँ पर मैन होता है और टेन भी होता है, इसको भी लिख सकते हैं आप टी ई एन, तो डेन भी होता है। जिस इस प्रकार से जो स्पेलिंग बनती है इसी प्रकार से दोनों को आपको लिख लेना है। तो पहले वाले में आपको क्या भरना है, केक, दूसरे वाले में आपको क्या भरना है, सिंग, तीसरे वाले में आपको भरना है बैट, और चौथे वाले में आपको भरना है यहाँ पर मैन या फिर टेन। ये कोई चीज़ आपको भर के ये कंप्लीट कर लेनी है। आशा है कि आपने अच्छे से इसको देख लिया होगा। इसके बाद अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा क्या दिया गया है, अगला क्वेश्चन दिया है draw the picture of the rainbow and colour it, ठीक है। तो यहाँ पर इसका आंसर देख लेते हैं। तो यहाँ पर ये पिक्चर दी गई है, इसको पिक्चर को यहाँ पर करना कौन कौन से रंग भरना हमें, लाल, नारंगी, पीला, हरा, नीला, आसमानी और बैंगनी, ये रंग हमें भरना है। तो आगे चित्र दिया है, इसको देख लेते हैं। ये दिया गया है चित्र, देखिए इसमें आपको रंग भरने हैं। तो क्या क्या भरना है देखिए यहाँ पर चित्रों नाम, यहाँ पर नाम दिए गए हैं सभी कलरों के। तो यहाँ पर देखिए कौन कौन से भरना है। तो यहाँ पहले वाले में रेड भरना है, दूसरे वाले में ऑरेंज, तीसरे में येलो, चौथे में ग्रीन, पाँचवें में यहाँ पर ब्लू, इंडिगो और यहाँ पर वॉयलेट। इनके नाम भी लिखे हुए हैं सबके, तो आप अच्छे से इसको भर लीजिएगा। यहाँ पर मैंने भर के भी आपको दिखाया, देखिए यहाँ पर मैं दिखा देता हूँ। इस प्रकार से ये कलर होते हैं, तो इन्हीं कलरों को देखकर आपको अच्छे से इसको कलर कर लेना है, ठीक है। तो यहाँ पर देख लीजिए, पहले से आपका यहाँ पर दिख रहा होगा आपको ये कलर दिए गए हैं, ठीक है। यानी कलरों का आपको यहाँ पर यूज करके ऐसे ही आपको भर लेना है, ठीक है। यहाँ पर देखिए कलर ये पूरे दिए गए हैं, सभी कलरों को आपको अच्छे से यहाँ पर देख के आपको रेनबो का जो चित्र दिया है उसे भर लेना है। इसके बाद अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा दिया गया यहाँ पर, ये असाइनमेंट के क्वेश्चन है आपके, असाइनमेंट फर्स्ट है, ये पहले पार्ट का है। तो पहला क्वेश्चन लिखा है आपका, यहाँ पर आंसर देना है आपको। तो यहाँ पर लिखा है where does the rainbow make a bridge. तो पहला क्वेश्चन हमारा दिया गया है, इसमें आपको क्या करना है, एक या दो शब्दों में उत्तर देना है। तो एक या दो शब्दों में ही देंगे आप। तो यहाँ पर इसका आंसर देख लीजिए। तो यहाँ पर आप आंसर लिखेंगे, इसका अच्छे से लिखना है इसको, एक या दो वर्ड में ही लिखेंगे। तो दो वर्ड में लिख देते हैं यहाँ पर, कहाँ से, यहाँ पर लिखेंगे आप answer from F R O M, from the earth E A R T H from the earth to the, यहाँ पर लिखेंगे to the, to the sky, S K Y. यहाँ पर सही नहीं दिख रहा होगा तो यहाँ पर लिख लीजिए। देखिए यहाँ पर आपको दिख रहा होगा आंसर, तो अच्छे से इसको नोट डाउन कर लीजिए। इसके बाद अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। यहाँ पर हमको डिग्री लिखनी है, तो यहाँ पर डिग्री आपको दिख रही होंगी, तो यहाँ पर डिग्री अच्छे से लिखते हैं। पहला हमारा लिखा है, यहाँ पर डिग्री होती है आपकी ग्रेड की पूछी है आपसे, बाईस की पूछी है, तो डिग्री आप जानते ही होंगे। तो इसमें केवल इसमें लगा देंगे ई आर, यहाँ पर लगा देंगे ई एस टी, यहाँ पर भी ई आर लगा देंगे, ई तो लगा ही, आर लगाना है, इसमें ई एस टी लगाना है। यहाँ पर आपको दिख रहा होगा आंसर, तो इनके आंसर आप अच्छे से नोट डाउन कर लीजिए। इसके बाद अगला क्वेश्चन देखते हैं, अगले क्वेश्चन का आंसर देखते हैं क्या रह गया हमारा यहाँ पर, तो अच्छे से इसको नोट डाउन करते चलिएगा। ये रहा हमारा क्वेश्चन अगला, इसको हमें क्या करना है, देखिए तीन से चार वाक्यों में उत्तर दिए देना है यहाँ पर। और यहाँ पर क्या करना है इसको, देखिए यहाँ पर लिखा है आंसर द फॉलोइंग सेंटेंसेस, यानी इन टेंसेस जो नाम दिए गए हैं इनको आपको अच्छे से करना है। यहाँ पर तीन चार पंक्तियाँ दी गई हैं, इनको लाइन से बना लीजिएगा, अच्छे से आपके आंसर हो जाएंगे। तो क्या लिखा है देखिए पढ़ लीजिए। तो यहाँ पर लिखा है तीन से चार वाक्यों में उत्तर दीजिए, लेकिन यहाँ पर हमें लिखा हुआ है arrange the lines of the poem, ये लाइनों को हमें क्या करना है, सही से लगाना है। तो देखिए पहली लाइन जो पहले नंबर पे यहाँ पर लिखेंगे तो उसको क्या लिखना है, ये लाइनें बिखरी हुई हैं, इसको सही से जमाना है। तो पहले नंबर पर हमारी जो लाइन आएगी वो आएगी आपकी ये वाली, तो पहले नंबर पर आप ये लाइन लिखेंगे इसके पहले नंबर में। इसके बाद दूसरे नंबर पर आप लिखेंगे यहाँ पर लाइन को, तो कौन सा लिखेंगे आप यहाँ पर, तो दूसरी होगी आपकी एंड वाली, यानी ये वाली, दूसरे नंबर पर ये वाली लिखेंगे। और तीसरे नंबर पर आप कौन सी लिखेंगे, ये बट वाली, तो तीसरी लाइन में आप ये लिख लीजिएगा। और लास्ट वाली जो रह जाएगी आपकी चौथी, तो वो लिखा जाएगी ये आर वाली। तो इस प्रकार से आपको लिख लेना है। तो पहले नंबर पर पहली लाइन में एक, दूसरी, तीसरी और चौथी लाइन को नंबर के हिसाब से लिख लेना, तो आपके आंसर हो जाएंगे। आशा है कि आपने अच्छे से इसको देखा होगा। तो यहीं पर हमारे पहले पार्ट का जो आंसर है वो कंप्लीट होता है। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय।